हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Mahakal Organic में। क्या आपके मोगरे में फूल नहीं आ रहे हैं? क्या आपका पौधा बढ़िया ग्रो नहीं कर रहा है? तो इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज़ बताएंगे कि आपका mogra फूलों से भर जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। सबसे पहले हम आपको कुछ टिप्स बताते हैं जिन्हें समय-समय पर करना ज़रूरी होता है ताकि mogra का पौधा अच्छी तरीके से ग्रो कर सके। Mogra बेल प्रजाति का पौधा होता है, इसलिए जो ये है ये बेल की तरह ग्रो करता है। अगर आप इसे गमले में लगा रहे हैं तो समय-समय पर इसकी cutting करती रहनी चाहिए। cutting करने से पेड़ का जो शेप रहता है बढ़िया रहेगा और खूबसूरत लगेगा। नई ब्रांच में फूल भी ज़्यादा आते हैं। cutting आपको फरवरी से लेकर अप्रैल की शुरुआत तक कर देनी है। आप बरसात के शुरू होने से पहले भी cutting कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों समय में प्लांट की जो ग्रोथ होती है बहुत अच्छी होती है। जो लिक्विड हम आपको बताएंगे उसे डालने से पहले आपको अपने गमले की दो तीन इंच गहरी नराई करनी होगी। वैसे भी पौधे की नराई गुड़ाई पंद्रह से बीस दिन पर करती रहनी चाहिए। अब आपको हम उस लिक्विड के बारे में बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप अपने mogra में ढेर सारे फूल ले सकते हैं। लिक्विड को बनाने के लिए सबसे पहले एक से डेढ़ चम्मच आपको चाय की पत्ती लेनी है। उसको आधे लीटर पानी में डालना है और फिर उस पानी को पंद्रह मिनट तक उबाल लेना है। जब आप उसे पंद्रह मिनट तक उबालेंगे तो उसके बाद उबालने के बाद जो पानी होगा केवल ढाई सौ से तीन सौ एम एल ही बचेगा। फिर उस पानी को आपको एक लीटर सादे पानी में मिला लेना है। अब इस पानी को अपने गमले में लगे mogra के पौधे में देना है। इससे आप इसे जो लिक्विड है आप हर बीस से पच्चीस दिन में दे सकते हैं। इससे आपका पौधा अच्छा ग्रो करेगा और इसमें आपके जो फूल होंगे वो भी बहुत अच्छे से आएंगे। इसके अलावा समय-समय पर आप अपने पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए गोबर खाद और मस्टर्ड लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देते रहें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।